अगर दोस्तो मेरा नाम है विवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चनल टेक्लालोजी विद विवेक जहां हम मोगाल और कम्पूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियो से लेकर आते रहते हैं अगर आप हमारे चनल पर नए हैं और आपने हमारे अपडेट आया है दोस्तों और कहा जा रहा है कि बहुत ही मज़ेदार है और एक नया एड दिखाने का तरीका लेकर आया है AdSense मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ मैं यहां पर आपको एक स्क्रीनशाट भी दिखाऊंगा मोबाइल फोन में वह किस तरीके से देख रहा है और कैसे वह काम करेगा दोस्तों वह आप यहां पर देख पाएंगे एड में आने के बाद वहां पर अभी लिखा आ रह लिखा हुआ है intent driven format इसको देहां से देखिए ads based on user interest and relevant search result that appear via link or anchor automatically placed on your page दोस्तों आपका जो user का जो interest होता है जो relevant search result होता है जिस तरीके का वो देख रहे हैं दोस्तों आप मान दीजीजे से कि हमारा technical यह website है और technical website ब्लोग पर आप देख रहे हैं example add intent anchor यह इस तरीके से दोस्तों दिखाई देगा जो आपको मैं देखिए आप screenshot पर भी देख पा रहे हैं यहां पर यह जो लिखा रहा है यह इस तरीके से आपको लिंक्स एंड और प्लेसे एंकर्स अट बॉर्टम और पेज वन क्लिक्ट डायलोग बॉक्स ओपन तुसों रिलेवेंट सब्सक्राइब यूजर्स में वी लुकिंग फॉर वित एड्स बूस्तों और दोस्तों कहा जा रहा है इस तरीके की कुछ जो एड्स हैं उनसे आपक वाले पेज से भी अलग है और यह बहुत ही अच्छा माना जा रहा है तो आपको करना क्या है यहां पर क्लिक कर देना है एड्स पर लिंक और एंकर यहां पर यह बन जाएंगे रिजल्ट में अगर आप कोई एक्स्क्लूड करना चाहते हैं पेज आप चाहते हैं कि इस यह बाद आप दोस्तों यहां पर अप्लाइट तू साइट कर दीजिए जैसे आप अप्लाइट तू साइट करेंगे तो आपको देखिए यह तरीके से यहां पर दिखाई देगा यह मुबाइल फोन में और मैं आपको यहां विंडोस में दिखा देता हूं कि पर आपके इस तरीके से इसको देख पाएंगे दोस्तों यह मैंने आपको इस वीडियो में बताया और आप भी अगर एट्सेंस काप्यों करते हैं तो इंटेंट डिवन फॉर्मेट को अन कर लीजिए काफिय शीशी लग रही है अभी तक को दोस्तों मैं आशा करता हूं य इतने भी ब्लॉगर्स हैं जो एट्शेंस चलाते हैं वह इन शेटिंग्स को आउन कर सकते हैं और इसी ही अपडेट्स के लिए आप मेरे चल कर सकते हैं मेरा नाम है विविक भारतवाच थैंक यू